नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अब किसी का भी PAN Card Download करना बहुत ही आसान हो गया है। अब दोस्तों किसी का भी आधार नंबर डालकर पैन कार्ड को सिर्फ एक मिनट में आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आप पैन कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं आधार कार्ड से और घर बैठे अपना मोबाइल फ़ोन से, तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना है। इस वीडियो में हम पूरी डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाले हैं कि घर बैठे आधार नंबर डालकर अपना मोबाइल फ़ोन से पैन कार्ड को किस प्रकार से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आधार नंबर डालकर एक मिनट में पैन कार्ड को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है एस एस यू पी, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। आधार कार्ड का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। सबसे पहले स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे एक सर्विस देखने के लिए मिल जाता है, चेक आधार वैलिडिटी का सर्विस। इस सर्विस के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप करना है, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पे सबसे पहले चेक करना होगा कि मेरा आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं है। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं रहता है तो फिर Aadhar number से पैन कार्ड को आप घर बैठे डाउनलोड नहीं कर सकते हैं। उसके लिए आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी है। तो दोस्तों, अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होगा तो यहाँ पे मोबाइल नंबर का लास्ट थ्री डिजिट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों, ये मोबाइल नंबर जो है कि आपके पास होना चाहिए और एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि इस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया जाता है। ओटीपी देने के बाद ही जो है कि आप पैन कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है। तो चलिए अब हम एक मिनट में आधार नंबर डालकर पैन कार्ड को डाउनलोड करके दिखाने वाले हैं। उसके लिए सबसे पहले ब्राउजर में टाइप करना है ई फिलिंग, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, इस लिंक पे क्लिक कर देना है। ई फिलिंग का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे पहले क्या करना है, इस प्रकार से स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे आप स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है इंस्टेंट ई पैन के एक सर्विस, इस सर्विस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगला कुछ इंटरफेस इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है।
और अगर आप तुरंत का तुरंत बिल्कुल फ्री में दो मिनट में पैन कार्ड बनाकर डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन दिया गया है कि आप यहाँ से इंस्टेंट ई पैन कार्ड को आप यहाँ से बनाकर तुरंत का तुरंत आप डाउनलोड कर सकते हैं। बिल्कुल इजी प्रोसेस रहेगा, पेपरलेस प्रोसेस रहेगा। तो अगर आप Aadhar number से पैन कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है डाउनलोड पैन के ऑप्शन और यहाँ इसके नीचे यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कंटिन्यू। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए पैन कार्ड को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है, कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, यानी आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है। ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप कर देना है। उसके बाद कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो हमने यहाँ पे ओटीपी को टाइप कर दिए हैं। तो चलिए अब हम कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। जैसे हम कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं सक्सेसफुली यहाँ पे पैन कार्ड का स्टेटस सबसे पहले यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कि आप किस डेट में पैन कार्ड को बनाए हैं उसका डेट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है और किस डेट में पैन कार्ड बनकर रेडी हो गया है उसका डेट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे देखिए नोट में बताया गया है कि पैन कार्ड यहाँ पे डाउनलोड करते हैं तो पीडीएफ में पासवर्ड लगा हुआ है, तो पासवर्ड में आपको किस प्रकार से टाइप करना है और क्या टाइप करना है तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल में बताया गया है कि पैन कार्ड में जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ रहेगा बिना स्पेस दिए हुए इस प्रकार से आपको जो है कि टाइप करना होगा डेट ऑफ बर्थ को। तो पैन कार्ड को डाउनलोड करने के लिए अब आपको क्या करना है, तो जैसे आप ये साइड में आते हैं तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है डाउनलोड ई पैन के ऑप्शन। इस वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे देखिए पैन कार्ड यहाँ पे डाउनलोड हो गया है, पर यहाँ पे देखिए पीडीएफ में पासवर्ड लगा हुआ है, तो पासवर्ड में आपको यहाँ पे टाइप करना है जो भी आपके पैन कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे टाइप कर देना है बिना स्पेस दिए हुए। तो हमने यहाँ पे पासवर्ड को टाइप कर लिया और इस प्रकार से यहाँ पे देखिए पैन कार्ड यहाँ पे ओपन हो गया है। और ये पैन कार्ड उन लोगों को डाउनलोड हो रहा है Aadhar number से जो लोग ई फिलिंग के पोर्टल पे आकर बिल्कुल फ्री में पैन कार्ड को बनाए हैं, वही लोग यहाँ से पैन कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं अपना आधार नंबर डालकर। और अगर आप एनएसडीएल के पोर्टल से बनाए हैं या फिर यूटीआई के पोर्टल से पैन कार्ड बनाए हैं तो उसको कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसके लिए ब्राउजर में टाइप करना है pan card download. उसके बाद जैसे सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखिए दो वेबसाइट देखने के लिए मिल जाता है। पहला वेबसाइट देखने के लिए मिल जाता है एनएसडीएल का और दूसरा वेबसाइट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है यूटीआई का। तो दोस्तों जिससे आपका पैन कार्ड बना हुआ है उस वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना होगा। तो चलिए सबसे फर्स्ट वाले लिंक के ऊपर हम क्लिक करते हैं। उसके बाद इस प्रकार के एक पोर्टल ओपन हो जाता है। पैन कार्ड को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे पैन नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देना है। यहाँ पे पैन नंबर को टाइप करना है, यहाँ पे आधार नंबर को टाइप करना है, यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ का मंथ को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे ईयर्स को टाइप करना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है, बॉक्स पे टिक आउट करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है बॉक्स, इस बॉक्स पे टिक आउट करना है और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
पैन कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया जाता है। ओटीपी को आपको फिलअप करना है और पैन कार्ड को यहां से डाउनलोड करने के लिए आठ रुपया छब्बीस पैसा आपको सबसे पहले पे करना होगा। तो इस प्रकार से आप जो है कि पैन कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं।